फ्रेंड्स एंड एक्सेलेंसीज, दुनिया के लिए भारत के इस योगदान से मुझे इसलिए भी खुशी होती है क्योंकि हमने विश्व को अपना परिवार माना है। हजारों वर्षों से हमें सिखाया गया है कि उदार चरितानाम तो वसुधैव कुटुंबकम, यानी बड़ी सोच वालों के लिए, बड़े दिल वालों के लिए पूरी धरती ही एक परिवार है। लिहाजा सैनिटेशन और हाइजीन के लिए इंटरनेशनल कोऑपरेशन में भारत मजबूत भूमिका निभाना चाहता है। हम अपने एक्सपीरियंस को, अपनी एक्सपर्टाइज को दुनिया के देशों के साथ शेयर करने के लिए तैयार हैं। भारत स्वच्छता को लेकर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के करीब है, लेकिन भारत दूसरे बड़े मिशन पर भी तेजी से काम कर रहा है। फिट India movement के जरिए फिटनेस और प्रिवेंटिव हेल्थ केयर को प्रमोट करने का अभियान ऑलरेडी चल रहा है। 2025 तक हमने भारत को TB से मुक्त करने का लक्ष्य रखा है और हम यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन की तरफ भी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। नेशनल न्यूट्रिशन मिशन से अनीमिया और स्टंटिंग जैसी समस्या पर भी भारत बहुत तेजी से काबू पाने वाला है। जल जीवन मिशन के तहत हमारा फोकस वाटर कंजर्वेशन और रिसाइकलिंग पर है, ताकि हर भारतीय को पर्याप्त और साफ पानी मिलता रहे। और भारत ने साल 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति का अभियान भी चलाया है। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, तब भी भारत के अनेक हिस्सों में प्लास्टिक वेस्ट को इकट्ठा करने का काम चल रहा है। ऐसे अनेक जन आंदोलन आज भारत में चल रहे हैं। मुझे 1.3 बिलियन भारतीयों के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। मुझे विश्वास है कि स्वच्छ भारत अभियान की तरह बाकी मिशन भी सफल होके रहेंगे।